Very good morning student आज हम आपको पाठ बीस पढ़ाएँगे। आओ कहानियाँ सुने, पढ़ें और लिखें। कहानियाँ लिखना है, पहले पढ़ें, पहले हम लोगों को सुनने की आदत थी ना, पहले सुनते भी थे कहानियाँ। और अब तो हम तो अब क्या करेंगे, आप सुनना तो कोई सुनाने तो बैठेगा नहीं आपको। लेकिन अब हम क्या करेंगे, पहले पढ़ेंगे और फिर लिखेंगे, है ना। तो आपके दो दो कहानियाँ दे रखी हैं तो इन दोनों कहानियों को तैयार करना है हमको, है। तो पहली कहानी कौन सी है? हवा और सूरज, है ना। कहानियाँ सुनना और पढ़ना हर बच्चे को अच्छा लगता है। कहानी की अपनी एक प्यारी सी दुनिया होती है। आइए कहानियों की इस दुनिया में हम घूमें और दूसरों को भी घुमाएँ। देखो क्या ये कहानियाँ लिखनी तो हैं, लेकिन इनमें चित्र, सचित्र बनानी है। कुछ कुछ शब्दों में हम लोगों को चित्र, शब्दों की जगह चित्र लिखना है। जैसे बहुत समय पहले की बात है, तब हवा और सूरज में खूब गहरी मित्रता थी। तो हवा तो नहीं दिखा सकते हम लोग, ऐसे ऐसे हवा के झोंके तो दिखा सकते हैं। तब हवा, ऐसे ऐसे हवा है, और सूरज, सूरज की तो पिक्चर बना सकते हैं, देखो ऐसे है ना छोटी सी। तो हवा और सूरज में गहरी मित्रता थी, दोनों दोस्त थे, है ना। एक दिन हवा और सूरज में बहस छिड़ गई। जहाँ जहाँ हवा और सूरज आए तो वहाँ आपको पिक्चर बना देना है, हवा की और सूरज की, ठीक है। तो सूरज की कैसे, हवा की तो कैसे, केवल एक इस तरह से, केवल आप इस तरह से, केवल ऐसा ऐसा एक हवा, हवा ऐसे हवा का झोंका ऐसे दिखा देंगे, हैं। और सूरज तो आपको ये सूरज बना ही सकते हैं ना। सूरज केवल सूरज ऐसे छोटा सा ऐसे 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 करके इस तरह से सूरज बना देंगे, ठीक है। तो, तो जहाँ जहाँ हवा और सूरज आएगा वहाँ वहाँ आप पिक्चर बनाते जाएँगे। एक दिन हवा और सूरज में, तो यहाँ पर फिर पिक्चर बना देंगे। बहस छिड़ गई। हवा कह रही थी मैं बड़ मैं बड़ी हूँ, सूरज कह रहा था मैं बड़ा हूँ। अब कौन फैसला करे कि कौन बड़ा है, कि दोनों में कौन बड़ा है। इतने में दोनों को दूर सड़क पर एक राहगीर दिखाई दिया। राहगीर की पिक्चर बना सकते हैं हम, है ना। एक लड़के की पिक्चर बना सकते हैं। दोनों को दूर सड़क पर सड़क बना दी, ऐसे सड़क पर एक राहगीर दिखाई दिया। यहाँ पर एक लड़के की पिक्चर बना देंगे। राहगीर दिखाई दिया। अचानक सूरज के मन में एक बात आई। वह बोला, सुनो हवा, जो इस राहगीर का कुर्ता उतरवा दे, समझो वही बड़ा है। क्या मैं तुम क्या तुम अपनी ताकत आजमाने के लिए तैयार हो? हवा बोली, हाँ बिल्कुल।
पहले हवा ने अपनी ताकत आजमाई। अभी थोड़ी देर दूर, थोड़ी देर पहले तक तो धीरे धीरे सुहावनी हवा चल रही थी, है ना, आराम से हवा चल रही थी, कोई दोनों में बात ही नहीं हो रही थी। तो वो ये देखो, ये हवा की पिक्चर बनी हुई, चाहो तो एक लड़की की हवा की पिक्चर, इसका नाम हवा रख देना, तो ये हवा की पिक्चर बनी है, ये सूरज की बनी है। तो ये हवा पहले तो आराम आराम से धीरे धीरे चल रही थी, दोनों में कोई बहस ही नहीं हुई थी सूरज और हवा में। लेकिन थोड़ी देर बाद जब दोनों में बहस हो गई तो पहले तो सुहावनी हवा धीरे धीरे चल रही थी, पर देखते ही देखते खूब जोर की आंधी चलने लगी। अब खूब तेज आंधी चलने लगी, हवा तेज हो गई, देखो ये हवा तेज हो गई, खूब बाल आल उड़ गए। आप तो वैसी हवा बना देना आप तो ऐसे ऐसे करके इस तरह से, तो उसमें पत्ते भी उड़ा देना और आंधी चलने लगी, धूल भी उड़ा देना आंध। तो ये हाँ, आंधी चलने लगी। सड़क पर चलते राहगीर ने अपने कपड़े कस कर पकड़ लिए ताकि वे हवा में उड़ ना जाएं। अब ये राहगीर के कपड़े, राहगीर ने, ये राहगीर भी उड़ने लगा बेचारा कप, पर उसने क्या किया, कपड़े अपने कस के पकड़ लिए कि कहीं ये खुल के उतर के कहीं वो ना हो जाए, उड़ ना जाए। तो ये बहुत तेज आंधी चलती रही, लेकिन राहगीर ने जब पकड़ लिया तो हवा बेचारी कुछ नहीं कर पाई। यह देखकर हवा को गुस्सा आ गया कि उसने राहगीर ने इतना कस के पकड़ रखा तो उसको बहुत तेज और तेज गुस्सा आ गया। गुस्सा आ गया तो वो और भी तेज़ी से चलने लगी, हम्म, बहुत तेज चलने लगी। पर अब राहगीर ने कपड़े और भी कसकर पकड़ लिए थे और उस राहगीर ने अपने कपड़े और भी पकड़ कर कस लिए, कस के पकड़ लिए कि कहीं उड़ ना जाए। फिर भला वे कैसे उड़ पाते। हवा थक गई, हवा बहुत तेज बहुत तेज बहुत तेज चलने चलती रही, लेकिन राहगीर और भी और भी कस के पकड़ लिया तो हवा उसके कपड़े नहीं उतर पा उतरवा पाई। बोली, सूरज दादा मैं तो सफल नहीं हो सकी, अब आप ही अपनी ताकत आजमाइए। फिर वो बोली सूरज से कि सूरज दादा मैं तो हार गई भैया, मैं तो नहीं इसके कपड़े उतार पा उतरवा पाई। देखो ये खूब तेज तेज चलती रही, आंधी आंधी भी चलती रही, लेकिन फिर भी उसने कपड़े कस कस के पकड़ लिए लेकिन उतारे नहीं। तो हवा फिर उससे हार मान गई। हैं, अब बोली कि भैया सूरज दादा अब आप ही कोशिश करो, मैं तो मैं तो हार गई, मैं तो नहीं उतारवा पाई इसके कपड़े। अब सूरज दादा की बारी आई। अब सूरज ने अपना प्रचंड रूप दिखाना शुरू किया। प्रचंड, बहुत तेज सूरज, बहुत तेज चमकने, बहुत तेज तेज धूप डालने लगा, खूब तेज, बहुत तेज गर्मी बढ़ा दी उसने। क्या हुआ, अब सूरज ने अपना प्रचंड रूप दिखाना शुरू किया। देखते ही देखते खूब गर्मी पड़ने लगी। आराम से राहगीर चल रहा था तब कुछ नहीं था, अचानक खूब तेज हवा चलने लगी, आंधी चलने लगी। तब तब राहगीर ने अपने कपड़े पकड़ लिए और कपड़े बचा लिए। तब फिर सूरज हवा हार गई तो सूरज की बारी आई तो पहले तो सामान्य गर्मी थी, लेकिन देखते ही देखते खूब तेज़ चलते चलते राहगीर को बहुत तेज़ गर्मी लगने लगी। राहगीर पसीने पसीने हो गया। बहुत तेज़ गर्मी लगने लगी तो राहगीर को बहुत पसीना पसीना आने लगा। उसने झट से अपना कुर्ता उतारा और कंधे पर रख लिया। अब जब राहगीर को बहुत तेज़ गर्मी लगने लगी तो उसने क्या किया, जल्दी से अपना कपड़ा उतारा, कुर्ता जो पहने था, जो कस कस के पकड़ लिया था जब तेज़ हवा चलने लगी थी तो उसने झट से उतारा अपना कुर्ता और उतार कर अपने कंधे पर रख लिया, हैं। फिर उसी तरह आगे चल पड़ा, कंधे पर रख लिया, उससे ऐसे हिलाते हिलाते हुए और अपने कंधे पर डले डले आगे चलने लगा। इसे हवा ने भी देखा और सूरज ने भी, दोनों चीज़ें हवा ने देखी और सूरज ने भी देखी। ये रहा देखो देखो जब राहगीर ने ये कुर्ता उतार लिया, उतार के कुर्ता अपने यहाँ पर डाल लिया, तो ये सूरज ने भी देखा और हवा हवा ने भी देखा। कहाँ देखा हवा ने? ये ये हवा भी देख रही थी, ये भी देखा, हवा भी देख रही थी, है ना। तो अब तब हवा बोली, आज मैं समझ गई सूरज दादा आप ही बड़े हैं। तब हवा ने हार मान ली और बोली, ठीक है सूरज दादा, मैं समझ गई, मैं मान गई कि आप ही मुझसे बड़े हैं। फिर हवा और सूरज दोनों एक साथ हंस दिए। फिर दोनों हंसने लगे, दोनों दोनों जब उसने हार मान ली तो सूरज दादा भी पिघल गए, बोले कि ठीक है, और दोनों हंसने लगे। फिर दोनों दोस्त बन गए। उनके मन का मैल साफ हो गया था, है ना। जब उसने अब जब अब इसीलिए कहते हैं ना, कभी भी गलती कोई होती तो अपने को हमेशा उसके लिए गलती पे माफ़ी मांग लेना चाहिए, जिससे कि जो आपस में जो मन में जो एक दूसरे के प्रति गलतफहमियाँ होती है ना, वो दूर हो जाती हैं। तो जब सूरज, जब हवा ने गलती मान ली कि हाँ आप बड़े हैं, तो सूरज बाबा ने उसको, दादा ने उसको माफ़ कर दिया और दोनों फिर से दोस्त बन गए, दोनों हंस दिए, उनके मन का मैल साफ हो गया है, उनके मन में कोई गलतफहमी नहीं रही। अब दोनों की मित्रता और भी पक्की हो गई। इस तरह से दोनों फिर से पक्के दोस्त बन गई है ना। तो इससे शिक्षा क्या मिली हमें कि हमें कभी भी अपनी शक्ति का अभिमान नहीं करना चाहिए, घमंड नहीं दिखाना चाहिए। तो इस कहानी में किसने घमंड दिखाया? हवा ने, है ना। तो हमें कभी भी अपनी शक्ति का घमंड नहीं दिखाना चाहिए, क्योंकि कभी ना कभी कोई ना कोई हमसे भी ज़्यादा शक्तिशाली आ जाता है, इसलिए कभी घमंड नहीं करना चाहिए। तो ये कहानी हुई। तो जहाँ जहाँ सूरज और हवा आए तो वहाँ पर आपको सूरज की पिक्चर बना देना है और हवा की पिक्चर यदि बन, लड़की की बना पाए तो ठीक है, नहीं तो ऐसे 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 करके लहराते लहराते हवा हवा बना सकते हैं, ठीक है ना। तो ये तो हो गई हवा, सूरज और वो वाली कहानी। अब है एक और कहानी आपकी चालाक बंदर। केवल यही दो कहानियाँ आपको इन दोनों को ही तैयार कर लेना है, इसी में से कोई एक आ जाएगी।
तो एक किसी जंगल में एक बहुत बड़ा तालाब था। एक जंगल बनाएँगे पहले आप, जंगल में कैसे खूब सारे पेड़ पौधे बना देंगे, है ना, उसमें। और एक तालाब था, उसमें एक बड़ा सा तालाब भी बना, ऐसे इस तरह जंगल बनाएँगे, इसमें पेड़ पौधे ऐसे कर देंगे, फूल पत्तियाँ बना देंगे और एक तालाब भी बना देंगे बीच में। हम्म। बहुत तालाब था जो बारह महीने पानी से भरा रहता था। ऐसा तालाब बना देंगे छोटा सा और उस, उसमें क्या कर देंगे, पानी, ऐसे पानी पानी डॉट डॉट करके दिखा देंगे, ठीक है। जंगल के सभी जानवर ही तालाब में पानी पीने आते थे। एक आध दो जानवर आप बना देंगे, गाय बना देंगे, कुत्ता बना देंगे, बकरी बना देंगे, जो भी कोई यहाँ पर बना देंगे, ठीक है ना। तो पानी पीने आते थे, पीते थे। इस तालाब में दुष्ट मगरमच्छों का एक जोड़ा रहता था। ये ऐसे मगरमच्छ यदि आप थोड़ा बना पाएँ तो जैसा भी बना पाएँगे तो उस तालाब में बनाना, उसी में ऐसे छोटे छोटे दो मगरमच्छ भी बना देना, ठीक है। जोड़ा रहता था जो पानी पीने के लिए आए छोटे मोटे पशुओं को खींचकर पानी में ले जाता और अपनी भूख मिटाता था। देखो ये है जैसे, तो ये आपको केवल लिख देना है, ये दिखा नहीं पाएँगे। तो केवल आपको तो बंदर, मगरमच्छ, पेड़ और तालाब ये दिखाना है, जंगल, पेड़ पौधे जो बना पाएँगे वो बनाना है, पिक्चर में दिखाना है। तो मगरमच्छ का जोड़ा, मगरमच्छ बना देंगे उसमें एक, जैसे भी एक एक मछली जैसा बना देंगे दो, ठीक है ना, साधारण सा, बहुत टाइम वेस्ट नहीं करना है इसमें। तो उसको केवल सचित्र कहानी है ना, आपको चित्र दिखा दिखा करके कहानी लिखना, इसलिए जिस जिस जिसका चित्र आप बना सके उसकी चित्र बनाते जाएँगे जहाँ शब्दों की जगह पर। हम्म, इसी तालाब के किनारे पेड़ पर एक बंदर रहता था। तो इसी तालाब, ये तालाब है, तालाब के किनारे एक यहाँ तालाब आपने बनाया, मान लो ये तालाब ऐसे बनाया ना उसमें, तो उसमें एक ऐसे पेड़ बनाएँगे छोटा सा ऐसे, और पेड़ पर बंदर बिठा देंगे, है ना। बंदर रहता था जिसके साथ उसकी मित्रता थी, उनकी मित्रता थी, किनकी? मगरमच्छ की। मगरमच्छ की उनसे मित्रता थी, किनसे? इससे बंदर से, बंदर की मगरमच्छ की। मगरमच्छ रोज आता था और मगरमच्छ ये दूर रहती थी, दूर दूर रहते थे ये लोग, और मगरमच्छ रोज इस मगरमच्छ की और बंदर की दोस्ती हो गई थी, तो ये रोज यहाँ पेड़ के पास आ जाता था। तो एक बार मगर क्यों दोस्ती हो गई थी? क्योंकि है ना, ये जामुन का पेड़ था, तो इस उस पर जामुन खूब सारे लग रहे थे, तो बंदर उस पर जामुन जामुन के पेड़ पर रहता था, तो कुछ जामुन वो खुद खाता था और थोड़े कुछ जामुन वह बंदर को, उसको मगरमच्छ को खिला देता था, इसलिए उसकी दोस्ती हो गई थी। तो ये मगरमच्छ बंदर के पास जामुन खाने के लिए आता था। इस तरह से दोनों में अच्छी दोस्ती हो गई थी। एक इसी, एक बार मगरमच्छ की पत्नी बंदर का हृदय खाने की इच्छा हुई। एक बार मगरमच्छ की पत्नी की बंदर का हृदय खाने की इच्छा हुई। ये बंदर, ये मगरमच्छ है, ये मगरमच्छनी है उसकी वाइफ है। तो एक बार मगरमच्छ की पत्नी, जब ये घर गया, मगरमच्छ शाम को अपने घर चला जाता था, बंदर अपने पेड़ पे आके सो जाता था। मगरमच्छ अपने घर में जाके वहाँ वहाँ कहीं जाके सो जाता था, तालाब में ही। एक बार क्या हुआ कि उसने बताया कि रोज, और ये थोड़े, ये मगरमच्छ क्या करता था, ये जामुन देता था ना बंदर तो थोड़े से खुद खाता था और थोड़े से अपनी पत्नी के लिए बचा के ले जाता था। तो मगर एक दिन मगरमच्छ की पत्नी लालची थी, उसने उसको लालच आया, उसने अपने बंदर से कहा, अपने पति से उसका मन हुआ कि मैं बंदर का बंदर का हृदय खाऊं, क्योंकि जो जो बंदर रोज़ाना इतने मीठे मीठे जामुन खाता तो उसका हृदय तो बहुत मीठा मीठा हुआ। तो इच्छा हुई, उसने मगरमच्छ से प्रार्थना की, स्वामी, बंदर के हृदय का मांस खाने की मेरी बड़ी इच्छा हो रही है, क्या आप मेरी ये इच्छा पूरी नहीं कर सकते? उसने मन में सोचा कि इतना मीठे मीठे जामुन जो खाता उसका हृदय कितना मीठा मीठा होगा। तो उसने ये मन में ही सोचा तो मैं तो मंगा, उसको बंदर को बुला लूँगी, पर उसको यहाँ पर मार डालूँगा, उसका हृदय खा जाऊँगी। तो उसने कहा कि मेरी बहुत इच्छा हो रही है कि उसका हृदय खाने की, तो क्या आप मेरी इच्छा पूरी नहीं कर सकते हैं? हैं? तो मगरमच्छ ने अपनी पत्नी को बहुत समझाया कि ऐसा मत सोचो, बंदर हमारा मित्र है। मगरमच्छ ने अपनी पत्नी को जब उसने जिद की कि नहीं नहीं मुझे तो खाना ही है, वो हृदय खाने की इच्छा हो रही है, तो बंदर ने कहा नहीं ऐसा नहीं करते, वो तो अपना दोस्त है, वो तो हमें रोज़ जामुन खिलाता है, इतना ये गलत बात है, ऐसा मत सोचो। लेकिन बंदर वो मगरमच्छ की वो पत्नी अपने हट पर अड़ी रही, वो जिद करती रही कि नहीं नहीं मुझे तो खाना ही है। अंत में बंदर ने बंदर अंत में मगरमच्छ ने बंदर को धोखे से तालाब में लाकर अपनी पत्नी को उसका हृदय खिलाने का निश्चय कर लिया। जब बहुत पीछे पड़ गई, वो बहुत बार बार कहने लगी, तो अब मगरमच्छ हार गया और बोला, मन में सोच लिया कि चलो भैया लेके आऊँगा, बंदर को बुला के लाऊँगा। अब कैसे लाए बंदर को बुला के मगरमच्छ? बंदर तो पेड़ में रहता है, उसको तो तैरना आता नहीं है। मगरमच्छ ने किनारे जाकर बंदर को पुकारा और कहा, आज तालाब घूमने का बड़ा अच्छा मौसम है। मगरमच्छ ने कहा बंदर से कि आज तो कितना अच्छा मौसम हो रहा है, सुहावना मौसम हो रहा है, आज तो तालाब में घूमने का बड़ा मज़ा आएगा। तुम मेरी पीठ पर बैठकर तालाब में घूमने का आनंद लो।
बंदर से कहा मगरमच्छ ने, वैसे तो बंदर बहुत चालाक होता है, हैं, लेकिन यहाँ पर वो बंदर मगरमच्छ की बातों में आ गया और मगर, बंदर मगरमच्छ के बहकावे में आ गया और उसकी पीठ पर बैठकर तालाब में घूमने लगा। अब मगरमच्छ ने जब बंदर ने कहा, मगरमच्छ ने कहा कि आज तो बहुत अच्छा मौसम है, आज तो तालाब में घूमेंगे तो बहुत मज़ा आएगा। तो वो भी उसकी बातों में आ गया। बंदर ने ये सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी कर सकता है मगरमच्छ, और वो बहकावे में आकर के और उसकी पीठ पर जाकर बैठ गया। अब बैठ गया तो तालाब में घूमने, देखो ये बैठ गया उसकी पीठ पर और बंदर मगरमच्छ बातें करता जा रहा था, घुमाता जा रहा था, घुमाता जा रहा था। जब मगरमच्छ बंदर को लेकर तालाब के बीच में पहुँच गया तो बोला, अब जब बिल्कुल बीचों बीच पहुँच गया पहुँच गया ना ना इधर किनारा, ना ना इधर किनारा है, ना इधर किनारा है, ना सामने, बीचों बीच पहुँच गया। यहाँ से बंदर कितनी छलांग लगा सकता था। तो वो छलांग ही तो इसलिए बोल, सोचा, मगरमच्छ ने सोचा कि अब तो इसे बुद्धू बना, बता सकते हैं सच्ची बात, क्योंकि ये तो कुछ कर ही नहीं सकता है। तो वो बोला, मित्र मेरी पत्नी की तुम्हारा हृदय खाने की इच्छा है, इसलिए मैं तुम्हें मारकर तुम्हारा हृदय निकालकर उसे खिलाना चाहता हूँ। अब बीच तालाब में जब बंदर से मगरमच्छ ने ये बात कही तो बंदर घबरा गया बेचारा। अब वो करे तो करे क्या बेचारा, ना तो कूद के को किसी भी तरह से बाहर नहीं जा सकता था। तो बंदर लेकिन बहुत चालाक होता है, उसने अपनी बुद्धि दौड़ाई, क्या किया जाए। बंदर बहुत चालाक था, उसने अपना बचाव करने के लिए तुरंत कहा, उसने तुरंत बुद्धि दौड़ाई अपनी, क्या, अरे मित्र मगरमच्छ, यह तो बड़ी मामूली सी बात है, पर तुम्हें पहले ही मुझे यह सब बता देना चाहिए था। मैं तो अपना हृदय पेड़ पर ही टांग आया हूँ, चलो उसे उतार कर तुम्हें दे देता हूँ। अब जब मगरमच्छ ने ये कहा तो बंदर पहले तो खूब अंदर अंदर घबरा गया कि अब कैसे अपनी जान बचाई जाए, लेकिन उसने बुद्धि का उपयोग करते हुए बहाना, एक नई कहानी बना दी। क्या कह रहे मित्र मगरमच्छ, तुम इतने मेरे पक्के दोस्त हो, तुम ये वाली बात पहले ही बताना चाहिए था ना कि मुझको कि, कि तुम्हें मेरा हृदय चाहिए। वो हृदय तो मैं अपना वहीं पर टांग आया हूँ पेड़ पर ही, मैं तो ऐसे ही चला आया, चलो इसे उतार कर तुम्हें दे देता हूँ। और उसने कहा चलो, मगरमच्छ ने कहा चलो, मगरमच्छ से बंदर ने कहा कि चलो तुम वापस चलो वहाँ, मैं तुम्हें उसे उतार कर तुम्हें दे दूँगा। मगरमच्छ बंदर की बातों में आ गया। मगरमच्छ पागल था, बुद्धू जैसा था कि वो जब पत्नी की बातों में आया तो उससे बोल दिया, और जब उसकी बंदर की बातों में आया तो उसके पीछे पीछे चल लेके फिर बैठा के लेके चल दिया उसको कहाँ, पेड़ की तरफ। वह बंदर को वापस किनारे पर लाया और बोला, मित्र और बोला, मित्र, जाओ और अपना हृदय लाकर मुझे दे दो। मगरमच्छ किनारे तक बंदर को ले आया, पेड़ के नीचे जहाँ पर रोज, जहाँ से उसको बिठाया था, और बोला कि जाओ मित्र, तुम जो अपना हृदय टांग आए हो ना पेड़ पर, वो उतार लाओ और उसका वो हृदय लाकर मुझे दे दो तो मैं अपनी पत्नी को दे दूँगा तो वह खा के खुश हो जाएगी। तो बंदर उछलकर पेड़ पर चढ़ गया। बंदर धीरे धीरे शांति से बैठा रहा और जब बिल्कुल किनारे आ गया तो उसने एक छलांग लगाई और जल्दी से पेड़ पर चढ़ गया और बोला, दुष्ट मगरमच्छ, आज से मेरी और तुम्हारी मित्रता खत्म, समाप्त हुई। वो जल्दी से जब पेड़ पे चढ़ गया, पेड़ पे चढ़कर बोला कि अरे दुष्ट मगरमच्छ, मैं तो तेरे को इतने इतने मीठे मीठे जामुन खिलाता था और तू मुझे मारना चाहता है, अपनी पत्नी के बहकावे में आकर तू मारना चाहता है। आज से तेरी और मेरी दोस्ती खत्म, आज से मैं तुझे कोई जामुन वामुन नहीं खिलाऊँगा और मेरा तेरा कोई वास्ता नहीं। इस तरह से तुम्हारी और मित्रता मेरी मित्रता खत्म हुई। तो इस कहानी से क्या शिक्षा मिली कि धोखेबाज लोगों से कभी मित्रता नहीं करना चाहिए, है ना। क्या है धोखेबाज, जो, जो मगरमच्छ धोखेबाज था ना, तो यदि बंदर अपनी बुद्धि का उपयोग नहीं करता तो ये मार ही ना डालता उसको। इसलिए इससे क्या शिक्षा मिली हमको कि धोखेबाज लोगों से कभी मित्रता नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। तो ये कहानी आपको लिखना है, हैं? बस बंदर मगरमच्छ के बीच बीच में पिक्चर बना देंगे और तालाब की बना देंगे, एक जंगल की बना देंगे, फिर बीच में एक पेड़ और पेड़ के किनारे पेड़ पे लटका हुआ बंदर, इस तरह से आप थोड़े थोड़े पिक्चर बना करके सचित्र कहानी आपको लिखना है। Okay, good day.